नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel DHAMAKA GK पर। दोस्तों आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ youth competition times RRB 2024 book के नए एडिशन में दिए गए प्रश्नों को। दोस्तों आरआरबी सामान्य अध्ययन रेलवे विभाग की नहीं होने वाली भर्ती परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें सभी प्रश्नों को चैप्टर वाइज और टॉपिक वाइज ही कवर करवाया गया है। सभी रेलवे की ग्रुप डी और एनटीपीसी स्टेज लेवल 1 और 2 की प्रीवियस ईयर परीक्षाओं के प्रश्नों को दोस्तों इसमें कवर करवाया गया है और भी अदर परीक्षाओं को इसमें कवर किया गया है दोस्तों। और सभी जो प्रश्न है वो आपके आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इन प्रश्नों की वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो में दिए गया कंटेंट पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आरआरबी 2024 बुक से दोस्तों हम इतिहास के प्रश्नों को दोस्तों हम कवर कर रहे थे और दोस्तों इतिहास में हमारा मध्यकालीन इतिहास जो है हमारा चल रहा था, उसमें हमने 7 चैप्टर जो है उसमें हमने कवर कर लिए थे। और दोस्तों ये हमारा आठवां चैप्टर है मुगल कालीन स्थापत्य एवं चित्रकला। और दोस्तों इसमें हमारे प्रश्न अब शुरू हो रहे हैं 603 प्रश्न से। पिछली वीडियो में हमने 602 प्रश्नों तक कवर किया था। दोस्तों ये है अब 603 प्रश्न यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं हमारे प्रश्न। और प्रश्न उसमें दिया गया है गोल गुम्बद राजा मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है, यह डैश का हिस्सा है। दोस्तों आंसर है इसका बीजापुर का। बीजापुर का गोल गुम्बद बीजापुर के सुल्तान मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है। स्वयं शासक द्वारा निर्मित यह अधूरा होने के बावजूद एक शानदार इमारत है। यह गहरे भूरे रंग के बेसाल्ट चट्टान से निर्मित है। इस मकबरे में फारसी, हिंदू और पठान वास्तुकला का प्रभाव दिखाई पड़ता है। अगला है दोस्तों प्रश्न 604 प्रश्न में दिया गया है आगे प्रश्न दोस्तों, जल की मांग पूरी करने के लिए निर्मित 50 बावड़ियों में से एक सबसे बड़ी रानी जी की बावड़ी या क्वींस स्टीप वेल इनमें से कहाँ स्थित है? दोस्तों आंसर है इसका राजस्थान के बूंदी में। राजस्थान के बूंदी में जल की मांग पूरी करने के लिए बनवाई गई 50 बावड़ियों में से सबसे बड़ी रानी जी की बावड़ी या क्वींस स्टीप वेल राजस्थान के बूंदी में स्थित है। इसका निर्माण 1699 में बूंदी के शासक महाराजा राजा अनिरुद्ध सिंह की छोटी रानी रानी उदयमती जी ने करवाया था। यह बावड़ी छियालीस मीटर गहरी एक सीढ़ीदार कुआं है। यह बावड़ी 46 मीटर गहरी एक सीढ़ीदार कुआं है। अगला है दोस्तों प्रश्न, अहिल्या किले को 18वीं शताब्दी में डैश नदी के तट पर निर्मित किया गया था। दोस्तों आंसर है इसका नर्मदा। दोस्तों आंसर है इसका नर्मदा नदी के तट पर। मध्य प्रदेश के महेश्वर नगर में 18वीं शताब्दी में निर्मित देवी अहिल्या बाई का किला नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। यह 1765 से 1796 तक देवी अहिल्याबाई होलकर का निवास स्थान था। वर्ष 2000 में इनके वंशज प्रिंस रिचर्ड होलकर ने इसे एक अतिथि निवास में बदल दिया, जो आज अहिल्या फोर्ट होटल के रूप में जाना जाता है। जो आज अहिल्या फोर्ट होटल के रूप में जाना जाता है। सम्राट अकबर का मकबरा किस शहर में स्थित है? सम्राट अकबर का मकबरा किस शहर में स्थित है? दोस्तों आंसर इसका आगरा में।
अकबर का मकबरा सिकंदरा आगरा में स्थित है। अकबर का मकबरा सिकंदरा आगरा में स्थित है। इस मकबरे के निर्माण के लिए उपयोग की जाने वाली मुख्य निर्माण सामग्री संगमरमर के साथ मिश्रित लाल बलुआ पत्थर है। मकबरे का निर्माण हिंदू, इस्लामिक, बौद्ध और जैन वास्तुकला पर आधारित है। बगीचे के मध्य बना यह मकबरा पांच तल ऊंचा है। बगीचे के मध्य बना यह मकबरा पांच तल ऊंचा है, जिसका प्रत्येक तल छोटा होकर इसे पिरामिड नुमा बनाता है। इसका निर्माण अकबर ने प्रारंभ करवाया था, परंतु इसे जहांगीर ने पूरा किया, परंतु इसे जो पूर्ण है वो जहांगीर ने किया। इस पर बौद्ध प्रभाव झलकता है। अगला है दोस्तों प्रश्न 607 प्रश्न, हैदराबाद के चार मीनार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? आपको गलत कथन दोस्तों बताना है। दोस्तों आंसर है इसमें ऑप्शन सी, मेहराब कमरों की चार मंजिलों और मेहराबों की दीर्घा को सहारा देते हैं। तो दो दोस्तों ये कथन जो है ये दिया गया चार मीनार के बारे में गलत है। हैदराबाद की चार मीनार के बारे में ये कथन जो है दिया गया गलत है। चार मीनार का निर्माण कुली कुतुब शाह ने पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में करवाया था। चार मीनार का निर्माण कुली कुतुब शाह ने पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में करवाया था। यह हैदराबाद तेलंगाना में स्थित एक स्मारक एवं मस्जिद है। यह मूसी नदी के पूर्वी तट पर अवस्थित ऐतिहासिक एवं धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण इमारत है। यह शहर में प्लेग के अंत को चिन्हित करता है। यह चार मीनारों उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम वाली चौकोर संरचना है। मेहराब कमरों की चार मंजिलों और मेहराबों को, मेहराबों की दीर्घा को सहारा देता है। यह जो कथन है ये दिया गया गलत है। अगला है दोस्तों प्रश्न, चार मीनारों का निर्माण निम्न में से किस व्यापक रूप से फैली बीमारी के उन्मूलन के लिए किया गया था? चार मीनार का जो निर्माण है वो निम्न में से किस व्यापक रूप से फैली बीमारी के उन्मूलन के लिए किया गया था? दोस्तों आंसर है इसका प्लेग। आंसर है दोस्तों इसका प्लेग। छह सौ नौ दोस्तों प्रश्न दिया गया है, हैदराबाद के चार मीनार का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? दोस्तों आंसर है इसका मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा। मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा चार मीनार का निर्माण कुली कुतुब शाह ने पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में करवाया था। प्लेग उन्मूलन की याद में मोहम्मद कुली कुतुब शाह द्वारा निर्मित स्मारक निम्नलिखित में से कौन सा मीनार है? दोस्तों आंसर है इसका चार मीनार। आंसर है दोस्तों इसका चार मीनार। सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह कुतुब शाही राजवंश के पांचवें शासक ने पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में चार मीनार हैदराबाद का निर्माण करवाया था। इस प्रसिद्ध संरचना का निर्माण प्लेग उन्मूलन की याद में करवाया गया था। इस संरचना का निर्माण प्लेग उन्मूलन की याद में करवाया गया था। दोस्तों अगला प्रश्न है दोस्तों, हवा महल डैश में स्थित एक महल है। दोस्तों आंसर है इसका जयपुर। दोस्तों आंसर है इसका जयपुर। ये जयपुर में स्थित है दोस्तों हवा महल। हवा महल जयपुर राजस्थान में स्थित एक महल है। इसे सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने बनवाया था।
महाराजा जय सिंह द्वितीय ने इनमें से किस शहर में जंतर मंतर का निर्माण नहीं करवाया था? दोस्तों जो नहीं करवाया था वो आपको जो है ऑप्शन चुनना है। तो दोस्तों आंसर है इसका इलाहाबाद। महाराजा जय सिंह द्वितीय ने पांच शहरों में जंतर मंतर यानी कि वेधशालाओं का निर्माण करवाया जो निम्न है: दिल्ली, जयपुर, उज्जैन, बनारस और मथुरा। दिल्ली, जयपुर, उज्जैन, बनारस और मथुरा। इनमें से जयपुर का जंतर मंतर वेधशाला सबसे बड़ी है। जयपुर के जंतर मंतर को साल 2010 में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया था। अगला है दोस्तों प्रश्न, निम्नलिखित में से किस शहर में जंतर मंतर नहीं है? निम्नलिखित में से किस शहर में जंतर मंतर नहीं है? तो दोस्तों आंसर इसका इंदौर में। इंदौर में। अभी आपने दोस्तों ऊपर पढ़ा था कि पांच स्थानों पर जो है जंतर मंतर बनवाए गए थे, तो ये थे पांच स्थान आपके दिल्ली, जयपुर, उज्जैन, बनारस जिसे वाराणसी भी कहते हैं, और मथुरा। तो आपका इसमें इंदौर आंसर हो जाएगा। इंदौर दो है दोस्तों आपका इसमें आंसर हो जाएगा, क्योंकि इंदौर में नहीं है, वाराणसी में है, जयपुर में है, उज्जैन में है, दिल्ली में है और मथुरा में है। दिल्ली में जंतर मंतर का ऐतिहासिक दृष्टि से क्या महत्व है? दिल्ली में जंतर मंतर का ऐतिहासिक दृष्टि से क्या महत्व है? दोस्तों आंसर है इसका खगोलीय वेधशाला है ये। दोस्तों आंसर है इसका ये खगोलीय एक वेधशाला है। दिल्ली का जंतर मंतर एक खगोलीय वेधशाला है जिसका निर्माण महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय ने 1724 ईस्वी में करवाया था। दिल्ली का जंतर मंतर एक खगोलीय वेधशाला है जिसका निर्माण महाराजा जय सिंह सवाई जय सिंह द्वितीय ने 1724 में करवाया था। यह इमारत प्राचीन भारत की वैज्ञानिक उन्नति की मिसाल है। इन्होंने दिल्ली के अलावा जयपुर, उज्जैन, मथुरा और वाराणसी में भी इसका निर्माण करवाया था। 615 प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक तमिलनाडु में स्थित नहीं है? दोस्तों जो नहीं है वो हमें बताना है कि तमिलनाडु में कौन सा ऐसा स्मारक है जो नहीं है। तो दोस्तों आंसर इसका ऑप्शन ए बेकल किला। बेकल किला। चाबी की कुंडी जैसी आकृति के लिए मशहूर बेकल किला कासरगोड केरल में स्थित सबसे पुराना है। चाबी की कुंडी जैसी आकृति के लिए मशहूर बेकल किला कासरगोड केरल में स्थित है। ये दोस्तों केरल में है, ना कि ये तमिलनाडु में है। इसका निर्माण 1650 ईस्वी में केलड़ी के शिवप्पा नायक द्वारा करवाया गया था। इसका निर्माण 1650 ईस्वी में केलड़ी के शिवप्पा नायक द्वारा करवाया गया था। समुद्र तल से 130 फीट की ऊंचाई पर स्थित यह किला अपनी वास्तुकला और बेजोड़ सुंदरता के लिए विश्व प्रसिद्ध है। किले के पास ही आंजनेय मंदिर स्थित है जो मखराले से बनी थेयम देवी की मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है, जबकि अन्य तीनों विकल्प वल्लवुर कोट्टम, पद्मनाभपुरम पैलेस और मीनाक्षी अम्मन मंदिर जो है वो तमिलनाडु में राज्य में स्थित है। अगला है दोस्तों प्रश्न 616 प्रश्न, किला मुबारक स्मारक कहाँ स्थित है? किला मुबारक स्मारक कहाँ स्थित है? दोस्तों आंसर है इसका पंजाब। दोस्तों आंसर है इसका पंजाब। किला मुबारक पंजाब के भटिंडा में बना है। इस किले का निर्माण 90 और 110 ईस्वी में हुआ प्रतीत होता है। यह है ईंट का सबसे पुराना और ऊंचा किला है। इस किले में पहली महिला शासिका रजिया सुल्ताना को उसके ही गवर्नर अल्तुनिया ने कैद कर लिया था। इस किले की बनावट में कुषाण काल की सामग्री का उपयोग किया गया था। अगला है दोस्तों प्रश्न, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा इनमें से किस शहर में स्थित है? शेख सलीम चिश्ती का मकबरा इनमें से किस शहर में स्थित है? दोस्तों आंसर इसका फतेहपुर सीकरी में। फतेहपुर सीकरी में शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में स्थित है। भारत में चिश्ती संप्रदाय सबसे अधिक लोकप्रिय व प्रसिद्ध हुआ। भारत में चिश्ती परंपरा के प्रथम संत शेख उस्मान के शिष्य ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती थे। ये एक हजार एक सौ बानवे ईस्वी में मोहम्मद गोरी के साथ भारत गए थे तथा चिश्तिया परंपरा की नींव रखी थी। शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में स्थित है। भारत में चिश्ती संप्रदाय सबसे अधिक लोकप्रिय व प्रसिद्ध हुआ। भारत में चिश्ती परंपरा के प्रथम शेख संत शेख उस्मान के शिष्य ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती थे। ये एक हजार एक सौ बानवे ईस्वी में मोहम्मद गोरी के साथ भारत गए थे तथा चिश्तिया परंपरा की नींव रखी। मुगल शासक अकबर शेख सलीम चिश्ती के प्रति आदर भाव रखता था तथा अपने पुत्र जहांगीर को उनका ही आशीर्वाद समझता था। अगला है प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन अकबर के दरबार के सर्वोत्तम हस्तलिपिकारों में से एक था जिसे जरी कलम गोल्डन पेन की उपाधि से सम्मानित किया गया था? निम्नलिखित में से कौन अकबर के दरबार के सर्वोत्तम हस्तलिपिकारों में से एक था जिसे जरी कलम गोल्डन पेन की उपाधि से सम्मानित किया गया था? आंसर दोस्तों इसका मोहम्मद हुसैन। मोहम्मद हुसैन। मोहम्मद हुसैन अकबर के दरबार के सर्वोत्तम हस्तलिपिकारों में से एक था जिसे जरी कलम गोल्डन पेन की उपाधि से सम्मानित किया गया था। अकबर ने श्री कलम की उपाधि अब्दुल सम्मद को प्रदान की थी। अकबर ने श्री कलम की उपाधि अब्दुल सम्मद को प्रदान की थी। अगला है दोस्तों प्रश्न, प्रसिद्ध गोल गुंबद कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध गोल गुंबद कहाँ स्थित है? दोस्तों आंसर है इसका कर्नाटक राज्य में। प्रसिद्ध गोल गुंबद बीजापुर कर्नाटक में स्थित है। गोल गुंबद मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है। यह मकबरा गोल गुंबद या गोल गुम्बद के नाम से भी जाना जाता है। गोल गुंबद का निर्माण 1626 से बीच से लेकर 1556 ईस्वी के बीच में हुआ था। 1626 से लेकर 1556 ईस्वी के बीच में हुआ था गोल गुंबद का निर्माण। गोल गुंबद भारत का सबसे बड़ा तथा विश्व का दूसरा सबसे बड़ा गुंबद है।
निम्न में से कौन सा फतेहपुर सीकरी में एक ऐतिहासिक स्मारक नहीं है? दोस्तों आंसर है इसका गोल गुंबद। गोल गुंबद गोल गुंबद फतेहपुर सीकरी आगरा में नहीं बल्कि बीजापुर कर्नाटक के सुल्तान मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है, जो कर्नाटक राज्य के बीजापुर में स्थित है। अगला है दोस्तों प्रश्न, ताजमहल की सजावट के लिए मुख्यतः किस वास्तु तकनीक का इस्तेमाल किया गया है? दोस्तों आंसर है इसका पिएट्रा ड्यूरा। पिएट्रा ड्यूरा ताजमहल की सजावट के लिए मुख्यतः पिएट्रा डूरा तकनीक का इस्तेमाल किया गया है। पिएट्रा डूरा शब्द का उपयोग कट और फिट सुंदर चित्रों को बनाने के लिए उच्च पॉलिश वाले रंगीन पत्थरों को जड़ने के उपयोग की तकनीक के लिए किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? जो सुमेलित नहीं है वो आपको दोस्तों बताना है। दोस्तों आपको दिए गए हैं एलिफेंटा की गुफाएं महाराष्ट्र, खजुराहो मध्य प्रदेश में, केदारनाथ गुजरात, बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी। तो दोस्तों आंसर है इसमें सी, केदारनाथ गुजरात में जो है ये विकल्प सही सुमेलित नहीं है। एलिफेंटा की गुफाएं महाराष्ट्र में है, खजुराहो मध्य प्रदेश में है तथा बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में है, जबकि जो केदारनाथ है वो आपका उत्तराखंड में स्थित प्रसिद्ध हिंदू धाम है। अगला है प्रश्न, निम्नलिखित में से किसका निर्माण शाहजहां द्वारा नहीं करवाया गया था? जो नहीं करवाया गया था दोस्तों वो आपको बताना है। तो दोस्तों आंसर है इसका बुलंद दरवाजा। बुलंद दरवाजा शाहजहां ने ताजमहल के अतिरिक्त लाल किला दिल्ली, जामा मस्जिद दिल्ली, आगरा का किला, मोती मस्जिद तथा शालीमार बाग लाहौर का निर्माण करवाया, जबकि बुलंद दरवाजा का निर्माण अकबर के द्वारा करवाया गया था। जबकि बुलंद दरवाजा का जो निर्माण है वो अकबर के द्वारा करवाया गया था। एक शालीमार बाग जम्मू कश्मीर में भी स्थित है। एक शालीमार जो बाग है वो जम्मू कश्मीर में भी स्थित है। इसका निर्माण मुगल बादशाह जहांगीर ने अपनी बेगम नूरजहां के लिए करवाया था। बुलंद दरवाजा का निर्माण फतेहपुर सीकरी आगरा में अकबर ने सोलहवीं सदी में गुजरात विजय की स्मृति में करवाया था। अगला है दोस्तों प्रश्न 624 प्रश्न, मुसम्मन बुर्ज भारत के किस किले में स्थित है? मुसम्मन बुर्ज भारत के किस किले में स्थित है? दोस्तों आंसर इसका आगरा का लाल किला में, आगरा के लाल किला में। मुसम्मन बुर्ज एक छह मंजिला इमारत है। इसका निर्माण मुगल बादशाह शाहजहां ने आगरा के लाल किले में करवाया था। बड़ी ही खूबसूरती से बनाई गई इमारत दीवान ए खास के निकट उत्तर की ओर स्थित है। इस बुर्ज में बैठकर शाही परिवार के स्त्रियां पशुओं का युद्ध आदि देखा करती थी। और औरंगजेब की कैद में शाहजहां ने अपनी जिंदगी के अंतिम सात वर्ष यहाँ व्यतीत किए थे। औरंगजेब की कैद में शाहजहां ने अपनी जिंदगी के अंतिम सात वर्ष यहाँ व्यतीत किए थे। 625 प्रश्न दोस्तों दिया गया, बुलंद दरवाजा किस शहर में स्थित है? बुलंद दरवाजा किस शहर में स्थित है? आंसर दोस्तों इसका फतेहपुर सीकरी में। बुलंद दरवाजा उत्तर प्रदेश के आगरा शहर से 36 किलोमीटर दूर फतेहपुर सीकरी में स्थित है। यह जामा मस्जिद का दक्षिणी द्वार है। यह भारत का सबसे ऊंचा दरवाजा है। इसका निर्माण 1573 ईस्वी में गुजरात विजय की स्मृति में प्रारंभ किया गया था। यह अर्ध गुंबद युक्त दरवाजा है जो ईरानी शैली में निर्मित है तथा बाद में मुगल इमारतों की विशेषता बन गई। भूमि से एक सौ छिहत्तर फीट ऊंची और पहले चबूतरे से एक सौ चौंतीस फीट ऊंचाई वाला बुलंद दरवाजा विशाल और सुंदर इमारत है। फतेहपुर सीकरी स्थित बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? फतेहपुर सीकरी स्थित बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों आंसर है इसका अकबर ने, अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, फतेहपुर सीकरी स्थित बुलंद दरवाजा अकबर द्वारा डैश पर अपनी विजय के प्रतीक के रूप में बनवाया गया था। दोस्तों आंसर है इसका गुजरात। आंसर है दोस्तों इसका गुजरात। गुजरात पर अपनी जीत का जश्न मनाने के लिए अकबर ने फतेहपुर सीकरी में भारत के सबसे ऊंचे प्रवेश द्वार गेट ऑफ मैग्निफिसेंस का निर्माण करवाया था। इस गेटवे का दूसरा नाम क्या है? दोस्तों आंसर इसका बुलंद दरवाजा, बुलंद दरवाजा। अकबर ने अपनी गुजरात विजय के उपलक्ष्य में फतेहपुर सीकरी आगरा में भारत के सबसे ऊंचे प्रवेश द्वार गेट ऑफ मैग्निफिसेंस बुलंद दरवाजा का निर्माण करवाया था। निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक दिल्ली में स्थित नहीं है? जो नहीं आपको वो बताना है दोस्तों। आंसर है इसका बुलंद दरवाजा, बुलंद दरवाजा। बुलंद दरवाजा उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी नामक स्थान पर स्थित एक दर्शनीय स्मारक है। बुलंद दरवाजा उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी नामक स्थान पर स्थित एक दर्शनीय स्मारक है। इसका निर्माण अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में करवाया था। अलाई दरवाजा दिल्ली स्थित कुतुब मीनार परिसर में स्थित है, जिसका निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। इंडिया गेट स्वतंत्र भारत का राष्ट्रीय स्मारक है जो नई दिल्ली में स्थित है तथा हुमायूं का मकबरा दिल्ली के निजामुद्दीन में स्थित है। इसका निर्माण बेगा बेगम हाजी बेगम के आदेश पर वर्ष पंद्रह सौ पैंसठ में किया गया था। इसका निर्माण बेगा बेगम हाजी बेगम के आदेश पर वर्ष पंद्रह सौ पैंसठ में किया गया था। छह सौ तीस प्रश्न दोस्तों, कौन सा मुगल स्मारक उस्ताद अहमद लाहौरी द्वारा डिजाइन किया गया था जिसे यूनेस्को ने उन्नीस सौ तिरासी में विश्व धरोहर घोषित किया था? दोस्तों आंसर है इसका ताजमहल। ताजमहल ताजमहल भारत के आगरा में स्थित एक मकबरा है जिसका निर्माण मुगल शासक शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज महल की याद में करवाया था। ताजमहल का डिजाइन उस्ताद अहमद लाहौरी ने बनाया था। यूनेस्को ने उन्नीस सौ तिरासी में ताजमहल को विश्व धरोहर घोषित किया था। ताजमहल को सफेद संगमरमर से बनाया गया है। ताजमहल मुगल वास्तुकला का उत्कृष्ट नमूना है। हुमायूं का मकबरा हुमायूं की पत्नी हाजी बेगम ने बनवाया था। आगरा के किले का निर्माण पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में अकबर द्वारा करवाया गया था और लाल किले का निर्माण मुगल शासक शाहजहां ने करवाया था। अगला है दोस्तों प्रश्न छह सौ इकतीसवां प्रश्न, लाहौर एवं कश्मीर में स्थित शालीमार गार्डन डैश कालीन वास्तुकला कृतियां हैं। दोस्तों आंसर इसका मुगल। दोस्तों आंसर इसका मुगल। लाहौर एवं कश्मीर में स्थित शालीमार गार्डन मुगल कालीन वास्तुकला कृति है। मुगल सम्राट जहांगीर ने अपनी पत्नी नूरजहां के लिए 1619 में कश्मीर के श्रीनगर में शालीमार बाग बनवाया था। इसे श्रीनगर का ताज कहा जाता है। दूसरे शालीमार उद्यान को मुगल सम्राट शाहजहां ने सोलह ईस्वी में बनवाया था। यह पाकिस्तान के लाहौर में स्थित है। उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में लाहौर के किले के साथ इसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में शामिल कर लिया था। अगला है प्रश्न छह सौ बत्तीसवां प्रश्न, अकबर द्वारा निर्मित पंचमहल डैश में स्थित है। अकबर द्वारा निर्मित पंचमहल डैश में स्थित है। दोस्तों आंसर है इसका फतेहपुर सीकरी में। फतेहपुर सीकरी में अकबर द्वारा निर्मित पंचमहल फतेहपुर सीकरी में स्थित है। यह पिरामिड आकार में बना है। इसे हवा महल भी कहा जाता है। इसे हवा महल भी कहा जाता है। अकबर द्वारा निर्मित अन्य स्थल आगरा का किला, बुलंद दरवाजा, मरियम उज़ जमानी पैलेस, इलाहाबाद का किला आदि है। दोस्तों वीडियो में दिया गया कंटेंट पसंद आ रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिलते रहे। हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न में दिया गया है छह सौ तैंतीसवां प्रश्न, ताजमहल परिसर का निर्माण लगभग कब शुरू किया गया था? ताजमहल परिसर का निर्माण लगभग कब शुरू किया गया था? दोस्तों आंसर है इसका 1632 ईस्वी में। ताजमहल का निर्माण 1632 ईस्वी में शुरू किया गया और पूर्ण रूप से सोलह सौ तिरपन ईस्वी के अंत में पूरा हुआ था। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर के अनुसार ताजमहल 1631 से 1648 के मध्य निर्मित हुआ था। अगला है प्रश्न, डैश का निर्माण ईस्वी 1632 में शुरू किया गया था और ईस्वी 1648 के अंत में पूरा हुआ था। दोस्तों आंसर है इसका ताजमहल। ताजमहल। निम्नलिखित में से किसका निर्माण सम्राट अकबर ने नहीं कराया था? निम्नलिखित में से किसका निर्माण सम्राट अकबर ने नहीं कराया था? दोस्तों आंसर है इसका दिल्ली की जामा मस्जिद का। दिल्ली की जामा मस्जिद का। दोस्तों हमें स्थापत्य कलाएं दी गई हैं, निर्माणकर्ता उनके स्थान में दिए गए हैं। आगरा का किला अकबर ने दोस्तों बनवाया था आगरा में। आगरा का किला अकबर ने बनवाया था आगरा में। जहांगीर महल अकबर के द्वारा बनवाया गया था आगरा में। दिल्ली की जामा मस्जिद शाहजहां ने बनवाई थी दिल्ली में। बुलंद दरवाजा अकबर के द्वारा बनवाया गया था फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में। अगला है प्रश्न, जयपुर में हवा महल का निर्माण डैश से प्रेरित था। जयपुर में हवा महल का निर्माण डैश से प्रेरित था। दोस्तों आंसर इसका झुंझुनू के खेतड़ी महल से। झुंझुनू के खेतड़ी महल से। झुंझुनू के खेतड़ी महल का निर्माण महाराजा भोपाल सिंह द्वारा 1770 ईस्वी में करवाया गया था। खेतड़ी महल से प्रेरित होकर सवाई प्रताप सिंह ने 1799 ईस्वी में भव्य और ऐतिहासिक हवा महल का निर्माण जयपुर में करवाया। हवा महल लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से निर्मित है। इसमें नौ सौ तिरपन झरोखे हैं। इसमें नौ सौ तिरपन झरोखे हैं। अगला प्रश्न, कर्नाटक का मैसूर पैलेस निम्नलिखित में से किस राजवंश का आधिकारिक निवास था? कर्नाटक का मैसूर पैलेस निम्नलिखित में से किस राजवंश का आधिकारिक निवास था? दोस्तों आंसर है इसका वाडियार। दोस्तों आंसर है इसका वाडियार। कर्नाटक का मैसूर पैलेस वाडियार राजवंश का आधिकारिक निवास था। 1612 ईस्वी में विजयनगर के शासक वेंकट द्वितीय ने मैसूर के सरदार वडियार को राजा की उपाधि से विभूषित किया और कालांतर में वडियार वंश के शासकों ने स्वतंत्र रूप से मैसूर पर शासन किया। अगला है प्रश्न, दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण किस वर्ष में पूरा हुआ था? दोस्तों आंसर है इसका सोलह में। दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण सोलह में पूरा हुआ था। इसका निर्माण शाहजहां ने करवाया। इसे मस्जिद जहांनुमा भी कहते हैं। इसे मस्जिद जहांनुमा भी कहते हैं, जिसका अर्थ है विश्व को दर्शाती मस्जिद। यह लाल पत्थर तथा संगमरमर से बनी है। अगला है प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक दिल्ली में स्थित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक दिल्ली में स्थित नहीं है? दोस्तों आंसर इसका पंच महल। पंच महल यह मुगल सम्राट अकबर द्वारा निर्मित एक महल है। यह फतेहपुर सीकरी आगरा में स्थित है। इस महल की वास्तुकला बौद्ध मंदिर से प्रेरित है। कुतुब मीनार है, यह दिल्ली में स्थित विश्व की सबसे ऊंची ईंटों से बनी मीनार है। मीनार की आधारशिला दिल्ली के प्रथम मुस्लिम शासक कुतुबुद्दीन ऐबक ने एक हजार एक सौ तिरानवे ईस्वी में रखी थी। मीनार की आधारशिला दिल्ली के प्रथम मुस्लिम शासक कुतुबुद्दीन ऐबक ने एक हजार एक सौ तिरानवे ईस्वी में रखी थी। इसे पूर्ण इल्तुतमिश के द्वारा करवाया गया। फिरोज शाह तुगलक ने इसकी क्षतिग्रस्त हो गई चौथी, पांचवी और अंतिम मंजिल बनवाई थी। अग्रसेन की बावड़ी। अग्रसेन की बावड़ी भारत की राजधानी दिल्ली में स्थित है। यह एक सीढ़ी सीढ़ी नुमा कुआं है जिसे महाराजा अग्रसेन ने चौदहवीं शताब्दी में बनवाया था। लाल किला। लाल किला दिल्ली में बलुआ पत्थर से बनी एक ऐतिहासिक इमारत है। इसका निर्माण मुगल शासक शाहजहां ने करवाया था। यह किला यमुना नदी के तट पर स्थित है। 2007 ईस्वी में यूनेस्को द्वारा इसे विश्व धरोहर स्थल के रूप में चयनित किया गया था। अगला है प्रश्न, आगरा का लाल किला किस मुगल सम्राट द्वारा बनवाया गया था? आगरा का लाल किला किस मुगल सम्राट द्वारा बनवाया गया था? दोस्तों आंसर है इसका अकबर। आगरा का किला मुगल सम्राट अकबर द्वारा पंद्रह से पंद्रह ईस्वी के बीच में बनवाया गया था। यह किला मूलतः ईंटों द्वारा निर्मित था, जिसे बाद में लाल बलुआ पत्थर से बनवाया गया। उल्लेखनीय है कि दिल्ली के लाल किले का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, मोती मस्जिद निम्नलिखित में से किस स्मारक में स्थित है? मोती मस्जिद निम्नलिखित में से किस स्मारक में स्थित है? दोस्तों आंसर है इसका आगरा का किला में। आगरा का किला में मोती मस्जिद का निर्माण मुगल बादशाह शाहजहां ने आगरा के किले में करवाया था। लाहौर के किले में भी शाहजहां ने मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। इन मस्जिदों का निर्माण सफेद संगमरमर से किया गया है। अगला है प्रश्न, जयपुर की विख्यात इमारत हवा महल एक बहुस्तरीय महल सवाई प्रताप सिंह द्वारा डैश में बनाई गई थी। दोस्तों आंसर इसका सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हवा महल एक प्रसिद्ध राजसी महल है, जिसका निर्माण जयपुर के राजा सवाई प्रताप सिंह ने सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में करवाया था। यह है पांच मंजिला इमारत है जो जयपुर राजस्थान के प्रसिद्ध जौहरी बाजार के पास स्थित है। यह पूर्ण रूप से लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से बनी हुई है। हवा महल का डिजाइन लालचंद उस्ताद ने बनाया था। हवा महल का डिजाइन लालचंद उस्ताद ने बनाया था। हवा महल का डिजाइन लालचंद उस्ताद ने बनाया था।
जिसमें 950 से भी ज्यादा झरोखे हैं। इस महल का निर्माण विशेष रूप से महिलाओं के लिए किया गया था ताकि वह जाली के माध्यम से शाही जुलूसों के दृश्यों का आनंद उठा सके। अगला है प्रश्न दोस्तों, हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों आंसर है इसका महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने। महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने। जयपुर में हवा महल का निर्माण किससे हुआ है? जयपुर में हवा महल का निर्माण किससे हुआ है? दोस्तों आंसर है इसका लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से। लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से। जयपुर के हवा महल का निर्माण लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से हुआ है। छह सौ पैंतालीसवां दोस्तों हमें प्रश्न दिया गया है, फतेहपुर सीकरी या विजय का शहर 12 साल तक डैश की राजधानी थी। दोस्तों आंसर है इसका अकबर की। अकबर की। अकबर ने गुजरात पर विजय पंद्रह सौ बहत्तर से तिहत्तर ईस्वी में प्राप्त करने के बाद अपनी दूसरी राजधानी फतेहपुर सीकरी स्थानांतरित की। फतेहपुर सीकरी का अर्थ होता है विजय का शहर या जीता हुआ शहर। पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी से पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी तक यह मुगल साम्राज्य की राजधानी भी रहा, परंतु पानी की कमी के कारण पुनः राजधानी को आगरा स्थानांतरित करना पड़ा। अगला है प्रश्न, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने किया? दोस्तों आंसर है इसका अकबर ने। अकबर ने। मोती मस्जिद या पर्ल मस्जिद डैश किले की सबसे सुंदर संरचना है। मोती मस्जिद या पर्ल मस्जिद डैश किले की सबसे सुंदर संरचना है। दोस्तों आंसर इसका लाल किले की। लाल किले की। मोती मस्जिद या पर्ल मस्जिद मुगल बादशाह औरंगजेब द्वारा बनवाई गई है। यह दिल्ली के लाल किले में स्थित है। इसे रेड फोर्ट भी कहते हैं। मोती मस्जिद लाल किले की सबसे सुंदर रचना है। अगला है प्रश्न, लाल बलुआ पत्थर का कौन सा प्रसिद्ध किला मुगल शासकों के शाही शहर को घेरता है, जिसमें जहांगीर महल, खास महल, दीवाने ए खास और दो खूबसूरत मस्जिदें शामिल है? लाल बलुआ पत्थर का कौन सा प्रसिद्ध किला मुगल शासकों के शाही शहर को घेरता है, जिसमें जहांगीर महल, खास महल, दीवाने ए खास और दो खूबसूरत मस्जिदें शामिल है? दोस्तों आंसर है इसका आगरा फोर्ट। आगरा फोर्ट यानी कि आगरा का किला। लाल बलुआ पत्थर का बना प्रसिद्ध आगरा फोर्ट या आगरा किला जो है वो मुगल शासकों के शाही शहर को घेरता है, जिसमें जहांगीर महल, खास महल, दीवाने ए खास और दो खूबसूरत मस्जिदें शामिल हैं। आगरा फोर्ट को अकबर ने बनवाया था। निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है? जो मृत व्यक्ति का नहीं बताना है तो दोस्तों आंसर है ऑप्शन सी चार मीनार। चार मीनार किसी मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है। यह तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में स्थित सबसे प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण स्मारक है। चार मीनार को हैदराबाद के शासक मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने बनवाया था। दोस्तों हमें स्मारक दिए गए हैं और जिन पर ये बनाए गए हैं जिनके लिए, तो ये हमें बताए गए हैं। बीवी का मकबरा दिलरास बानो बेगम के लिए, ताजमहल मुमताज महल और इतमादुद्दौला का मकबरा है जो मिर्जा गयास बेग के लिए बनाया गया था।
छह सौ पचास प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों रूप से प्रसिद्ध ऐतिहासिक इमारत उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी शहर में नहीं है? दोस्तों आंसर इसका कुतुब शाही मकबरे। कुतुब शाही मकबरे। कुतुब शाही मकबरा हैदराबाद के इब्राहिम बाग में स्थित है। कुतुब शाही मकबरा हैदराबाद के इब्राहिम बाग में स्थित है। बुलंद दरवाजा एवं सलीम चिश्ती का दरगाह फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में है। इसका निर्माण मुगल शासक अकबर द्वारा अकबर द्वारा में करवाया गया था, अकबर के द्वारा करवाया गया था। दीवान एक खास सोलह को मुगल बादशाह शाहजहां के द्वारा आगरा के किले में बनवाया गया था। अगला है प्रश्न, महाराष्ट्र में अवस्थित मुरुंद जंजीरा किला चारों ओर किससे घिरा है? महाराष्ट्र में अवस्थित मुरुंद जंजीरा किला चारों ओर से किससे घिरा है? दोस्तों आंसर है इसका जल से, यानी कि पानी से। मुरुंद जंजीरा किला महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले के मुरुड तटीय गांव में स्थित है। यह भारत के पश्चिमी तट पर एकमात्र किला है जो कभी नहीं जीता गया। इसका निर्माण अहमदनगर सल्तनत के मलिक अंबर की देखरेख में पंद्रहवीं सदी में हुआ था। इसका निर्माण अहमदनगर सल्तनत के मलिक अंबर की देखरेख में हुआ था, पंद्रहवीं सदी में हुआ था। यह किला 22 एकड़ के क्षेत्र में फैला है जो कि चारों ओर समुद्री जल से घिरा हुआ है। 40 फीट ऊंची दीवारों से घिरा यह किला अरब सागर में एक द्वीप पर स्थित है। इसकी नींव 20 फीट गहरी है। इसकी जो नींव है वो 20 फीट गहरी है। इस किले में एक मीठे पानी की झील स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक मध्य प्रदेश राज्य में स्थित नहीं है? जो नहीं है वो बताना है दोस्तों। आंसर है दोस्तों इसका जंजीरा का किला। अभी आपने पढ़ा था मुरुंद जिला जंजीरा किला, यह आपका महाराष्ट्र राज्य में। अगला है प्रश्न, मुगल सम्राट हुमायूं का मकबरा डैश में है। मुगल सम्राट हुमायूं का मकबरा डैश में है दोस्तों। आंसर इसका दिल्ली में। हुमायूं का मकबरा मुगल वास्तुकला से प्रेरित मकबरा है। यह नई दिल्ली के दीनपना अर्थात पुराने किले के निकट निजामुद्दीन औलिया की दरगाह के पास स्थित है। वर्ष 1565 में इस मकबरे का निर्माण हाजी बेगम ने करवाया था। छह सौ चौवन प्रश्न दोस्तों में दिया गया, निम्नलिखित मस्जिदों में से किसका निर्माण मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा किया गया था? शाहजहां के द्वारा किया गया था। दोस्तों आंसर है इसका जामा मस्जिद दिल्ली की। जामा मस्जिद दिल्ली का निर्माण सन सोलह सौ छप्पन में सम्राट शाहजहां ने करवाया था। यह मस्जिद लाल बलुआ पत्थर तथा सफेद संगमरमर से बना हुआ है, जो लाल किले से 500 मीटर की दूरी पर स्थित है। जबकि बादशाही मस्जिद लाहौर औरंगजेब ने सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में, काबुली बाग मस्जिद पानीपत हरियाणा में बाबर ने पंद्रह सौ सत्ताईस में, किला ए पूना मस्जिद दिल्ली शेरशाह सूरी पुराने किले का मस्जिद ने बनवाया था। अगला प्रश्न छह सौ पचपनवा प्रश्न, दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया? दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया? दोस्तों आंसर इसका शाहजहां ने, शाहजहां ने। मक्का मस्जिद हैदराबाद द्वारा संपूर्ण किया गया था। मक्का मस्जिद हैदराबाद डैश के द्वारा संपूर्ण किया गया था। दोस्तों आंसर इसका औरंगजेब द्वारा, औरंगजेब के द्वारा। मक्का मस्जिद हैदराबाद में स्थित एक ऐतिहासिक मस्जिद है। यह भारत का सबसे पुराना और बड़ा मस्जिद है। मोहम्मद कुली कुतुब शाह हैदराबाद के छठवें सुल्तान ने वर्ष 1670 में मीर फैजुल्ला बैग और रंगिया चौधरी की निगरानी में इसका निर्माण शुरू करवाया था। इसका निर्माण औरंगजेब के शासन काल में सोलह सौ चौरासी ईस्वी में पूर्ण हुआ। इसे बनाने में लगभग 8000 राजगीर और 77 वर्ष लगे। छह सौ सत्तावन प्रश्न दोस्तों में दिया गया है, निम्नलिखित स्मारकों स्थानों का उनके सही स्थान के साथ मिलान करें। दोस्तों हमें सही हमें जोड़े मिलाने हैं, स्मारक दिए गए, स्थान दिए गए हैं। तो दोस्तों आंसर इसमें हमारा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए सही सुमेलित है। स्मारक हमारे स्मारक जो है गोलकुंडा का किला हैदराबाद तेलंगाना में है, बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में है, हुमायूं का मकबरा नई दिल्ली दीन पनाह में है और रानी की बाव पाटन गुजरात में है, रानी की बाव पाटन गुजरात में है। छह सौ अट्ठावन दोस्तों प्रश्न है, दिल्ली में जामा मस्जिद किस भारतीय बादशाह के शासनकाल में बनवाई गई थी? दिल्ली में जामा मस्जिद किस भारतीय बादशाह के शासनकाल में बनवाई गई थी? दोस्तों आंसर है इसका शाहजहां। आंसर है दोस्तों इसका शाहजहां। मुगल बादशाह शाहजहां के शासनकाल में निर्मित इमारतें हैं जामा मस्जिद दिल्ली, ताजमहल आगरा, लाल किला दिल्ली, मोती मस्जिद आगरा। और ध्यान देने योग्य है कि तख्त ताउस या मरूर जो मयूर सिंहासन था वो शाहजहां के द्वारा बनवाया गया राज सिंहासन था। टवेर्नियर के अनुसार शाहजहां ने इसमें कोहिनूर का हीरा जड़वाया था। दोस्तों ये हमारा अंतिम प्रश्न है, छह सौ उनसठवां प्रश्न, गोलकुंडा किला किस भारतीय राज्य में स्थित है? गोलकुंडा किला किस भारतीय राज्य में स्थित है? आंसर दोस्तों इसका तेलंगाना में, तेलंगाना में। भारत में स्थित कुछ प्रमुख किले तथा संबंधित राज्य निम्नलिखित हमें दिए गए हैं। मेहरानगढ़ का किला जोधपुर राजस्थान में और आगरा का किला आगरा उत्तर प्रदेश में, ग्वालियर का किला ग्वालियर मध्य प्रदेश में, लाल किला दिल्ली में, गोलकुंडा का किला तेलंगाना में और कुंभलगढ़ का किला राजसमंद राजस्थान में। कुंभलगढ़ का किला राजस्थान राजसमंद में, राजस्थान के राजसमंद में है। दोस्तों इसी अंतिम प्रश्न के साथ आरआरबी 2024 बुक के एडिशन से हमारे इतिहास के छह सौ उनसठ प्रश्न दोस्तों पूरे कवर होते हैं। दोस्तों वीडियो में दिया गया कंटेंट पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।